यार वैसे तो आपके मुबाइल में आपकी हर परसनल इंफोमेशन से लेकर हर प्राइवेट इंफोमेशन मौजूद होती है मगर अपने मुबाइल के बारे में आप ऐसी पांच कमाल की बातें नहीं जानते होंगे जो आपको भी हरान कर सकती है गैस नमबर एक पर आता है ब्लॉक एड्स यार आप लोगों ने भी ये परिशानी खई बार देखी होगी कि जब भी आप अपने मुबाइल पर कोई गेम खेलते हैं तो आप बार बार एड्स के चलते काफी ज़ादा परिशान होते हैं लेकिन यार अब ये परिशानी ना जादा देर नहीं टिकेगी यार इसके लिए ना आपको सिर्फ इतना करना है अपने इंटरनेट को बंद करो और उसके बाद गेम प्ले करो इस तरह से कोई भी एड्स आकर आपको गेम में परिशान नहीं करेगी यार नमबर दो पर आता है टेकिंग फोटोस फाइल वीडियोस यार आपने कई बार अपने कैमरे से वीडियो रिकॉड करते समय ये सोचा होगा कि का यार इस समय मैं फोटो भी क्लिक कर पाता तो यार शायद आप नहीं जानते हो कि ये काम आईफोन में आप कर सकते हो यार आईफोन में आप किसी भी वीडियो को रिकॉड करते समय साइट वाले बटन पर क्लिक कर के किसी भी फोटो को क्लिक कर सकते हो तो है ना भाई ये बिलकुल गजब यार नमबर तीन पर आता है स्क्रीन लॉक आपके साथ पी ऐसा कई बार होता होगा कि रोंग पास्वर्ड के चलते ही वहाँ पर पास्वर्ड के लिए टाइमर लगा हो यार ब्रो सही में यार सही में ये तो ना बहुती बिकार चीज लगती है मुझे कि कभी कहते हैं एक मिनिट तो कभी पाँच मिनिट की वेट आती है लेकिन यार आज इस वीडियो के जरीए न आपकी ये मुश्किल भी मैं दूर करूँगा पर इस एप का नाम न याद रखो स्क्रीन लॉक टाइम पास्वर्ड इस एप को अपने फोन में इंस्टाल करने से ही आपकी ये प्रॉब्लम दूर होगी यार यहां पर खास बहत तो यह है कि यहां पर जब भी आपका मुबाइल आपसे पास्वर्ड मांगेगा तो आपको उस समय का वो पास्वर्ड देना है जिए उस समय टाइम हो रहा होगा जैसे मान लो अगर आपके मुबाइल ने आपसे पास्वर्ड मांगा है तो उस समय टाइम है 12 वचकर 30 मिनिट तो आपका पास्वर्ड होगा 1230 तो ये तो यार बिल्कुल घज़बी होगा हर समय आपका पास्वर्ड चेंज होता रहेगा और इसके बारे में किसी को पता भी नहीं चलेगा ब्रो नंबर चार पर आता है यूस कीबोड और माउस ब्रो अगर आप अपने मुबाइल की बिकार टच से परेशान है तो आपको ये कमाल का फीचर यूस जरूर करना चाहिए इसके लिए सिर्फ आपको एक ओटी केबल चाहिए होगी जिससे आप अपने मुबाइल से ही कीबोड और माउस को अटैच कर सकते हो और बड़ी ही असानी से अपने मुबाइल को कीबोड और माउस से कंट्रोल कर पाऊगे तो भाई ये तो बिल्कुल घजब है तो यार नमबर पांच पर आता है सीक्रेट आइपून कोड्स यार अगर आपको किसी भी समयना आपके आइपून का IMEI नमबर जाना हो तो आपको सिर्फ अपने डाइलर में जाकर हैश 06 हैश डाइल करना है ब्रो आपने भी कई बाइस सोचा हुआ कि का ही यार मैं इस बंदे को काल करते समयना अपना नमबर प्राइवेट कर पाऊं तो बाइस के लिए सिर्फ आपको करना इतना है कि काल लगाने से पहले हैश 3-1-Hैश डाइल करना है और इसके बाद आपको वो नमबर एंटर करना है जिस पर आपको काल लगानी है इस तरह के और भी बहुत सारे आईफून कोट्स मौजूद हैं जो मैं आपको आने वाली वीडियोस में जरूर बताने वाला हूँ तो गैस आज के लिए इतना ही काफी है मैं उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करो शेर करो अपने खुद के चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही इस बेल आइकन को भी सुरूर दबा देना